आज हम सीखेंगे परितंत्र के संघटकों के बारे में। चलिए पहले समझें परितंत्र यानी ecosystem क्या है। हमारे चारों ओर विभिन्न जीव जैसे पेड़, पौधे, विभिन्न जंतु, सूक्ष्म जीव तथा अजैव कारक जैसे मृदा, वायु, बारिश, ताप, खनिज इत्यादि होते हैं। इससे हमारा पर्यावरण यानी एनवायरनमेंट बनता है। अपने पर्यावरण में कोई भी जीव अकेला नहीं रह सकता। जीवित रहने के लिए प्रत्येक जीव को अपने आसपास स्थित अन्य जीवों तथा अजैव कारकों के साथ परस्पर अन्योन्य क्रिया करना आवश्यक है। जैसे वन में विभिन्न जीव भोजन के लिए एक दूसरे पर तथा अजैव कारकों पर निर्भर है। गाँव में प्रत्येक व्यक्ति किसी न किसी कारणवश दूसरे व्यक्तियों, विभिन्न प्राणियों तथा विभिन्न भौतिक कारकों पर निर्भर है। किसी क्षेत्र के सभी जीव वातावरण के अजैव कारक तथा उनकी परस्पर अन्योन्य क्रिया को संयुक्त रूप से परितंत्र कहते हैं, जैसे वन तथा गाँव परितंत्र है। परितंत्र एक छोटी जल जीवशाला यानी एक्वेरियम जैसा अत्यधिक छोटा तथा एक बड़े सागर जैसा अत्यधिक बड़ा भी हो सकते हैं। परितंत्र प्राकृतिक हो सकता है या मानव निर्मित भी हो सकता है। प्रकृति द्वारा निर्मित परितंत्र जैसे सागर, वन, नदी, झील, तालाब, पर्वत इत्यादि सभी प्राकृतिक परितंत्र है, जबकि मानवों द्वारा निर्मित परितंत्र जैसे जल जीवशाला, बगीचा, खेत मानव निर्मित परितंत्र है। किसी भी परितंत्र में जैव घटक यानी बायोटिक कंपोनेंट्स तथा अजैव घटक यानी एबायोटिक कंपोनेंट्स होते हैं। उदाहरण के लिए तालाब परितंत्र में मछली, मेंढक, विभिन्न पंछी, सूक्ष्मजीव, शैवाल तथा आसपास के पेड़ आदि सभी जीव घटक कहलाते हैं तथा वर्षा, जल, मृदा, ताप, खनिज आदि सब अजैव घटक कहलाते हैं। यदि हम जैव घटकों की बात करें तो ये विभिन्न प्रकार के हो सकते हैं। वे स्वपोषी जीव यानी ऑटोट्रॉफ्स जैसे हरे पौधे और कुछ जीवाणु इत्यादि जो प्रकाश संश्लेषण से समस्त परितंत्र के लिए भोजन उत्पन्न करते हैं, उत्पादक यानी प्रोड्यूसर कहलाते हैं।
वे विषमपोषी जीव यानी हेटेरोट्रॉफ्स जैसे बकरी, खरगोश, लोमड़ी, शेर इत्यादि जो भोजन के लिए प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से उत्पादकों पर निर्भर होते हैं, उपभोक्ता यानी कंज्यूमर कहलाते हैं। बकरी, हिरण, खरगोश, टिड्डा इत्यादि जैसे जीव स्वपोषी जीवों से प्रत्यक्ष रूप से भोजन प्राप्त करते हैं। इन्हें शाकाहारी यानी हर्बीवोरस कहते हैं। शेर, लोमड़ी, चीता जैसे जीव जो अन्य जंतुओं को खाकर अपना भोजन प्राप्त करते हैं, मांसाहारी यानी कार्निवोरस कहलाते हैं। कुछ जीव जैसे मानव, सुअर, मुर्गी अपना भोजन पौधों तथा अन्य जंतुओं दोनों से प्राप्त कर सकते हैं। इन्हें सर्वाहारी यानी ओमनिवोरस कहते हैं। कुछ जीव जैसे किलनी, जू, प्लाज्मोडियम, अमरबेल इत्यादि अन्य जीवों के शरीर से उन्हें बिना मारे भोजन प्राप्त करते हैं। इन्हें परपोषी यानी पैरासाइट्स कहते हैं। कई जीवाणु एवं कवक जैसे सूक्ष्म जीव मृत जैव अवशेषों का अपमार्जन यानी डिकम्पोजिशन करते हैं और जटिल कार्बनिक पदार्थों को सरल अकार्बनिक पदार्थों में परिवर्तित करते हैं। ऐसे जीव अपघटक यानी डिकम्पोजर्स कहलाते हैं। ये पदार्थ पौधों द्वारा अवशोषित कर लिए जाते हैं। पोषकों के चक्रण में इनकी भूमिका महत्वपूर्ण होती है। अब चलिए जानते हैं आहार श्रृंखला यानी फूड चेन एवं आहार जाल यानी फूड वेब के बारे में। किसी भी परितंत्र में जीव भोजन दूसरे जीवों से प्राप्त करते हैं, जैसे पौधों से टिड्डा, टिड्डे से मेंढक, मेंढक से सांप और सांप से गरुड़ भोजन प्राप्त करते हैं। जीवों की ऐसी श्रृंखला जिसमें एक जीव दूसरे के लिए भोजन है, आहार श्रृंखला कहलाती है। भिन्न आहार श्रृंखलाओं की लंबाई भी भिन्न होती है। वास्तविक रूप से एक जीव एक से अधिक जीवों को खाता है और स्वयं एक से अधिक जीवों द्वारा खाया जाता है। इस तरह विभिन्न आहार श्रृंखलाएं एक दूसरे से जुड़कर आहार श्रृंखलाओं का एक जाल बनाती है, जिसे हम आहार जाल कहते हैं। किसी भी आहार श्रृंखला में प्रत्येक चरण या कड़ी एक पोषी स्तर यानी ट्रॉफिक लेवल बनाते हैं। इस तरह से स्वपोषी या उत्पादक प्रथम पोषी स्तर का, शाकाहारी या प्राथमिक उपभोक्ता द्वितीय पोषी स्तर का, छोटे मांसाहारी या द्वितीय उपभोक्ता तीसरे पोषी स्तर का और बड़े मांसाहारी या तृतीय उपभोक्ता चौथे पोषी स्तर का निर्माण करते हैं।
किसी भी परितंत्र में ऊर्जा का मुख्य स्रोत सौर प्रकाश में निहित ऊर्जा है। पादप सौर ऊर्जा का लगभग एक प्रतिशत भाग खाद्य ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। जब पौधे प्राथमिक उपभोक्ता द्वारा खाए जाते हैं, तब खाए हुए भोजन का लगभग 10 प्रतिशत भाग ही जैव मात्रा यानी ऑर्गेनिक मैटर में बदल पाता है। शेष ऊर्जा का ऊष्मा, पाचन की क्रिया, विभिन्न जैव प्रक्रम, वृद्धि एवं जनन में ह्रास होता है। इस तरह अगले स्तर के उपभोक्ता के लिए खाए हुए भोजन का केवल 10 प्रतिशत भाग ही उपलब्ध हो पाता है। यह प्रत्येक स्तर के लिए सत्य है। इस तरह प्रत्येक स्तर पर उपलब्ध कार्बनिक पदार्थों की मात्रा का लगभग 10 प्रतिशत भाग ही अगले स्तर पर पहुंच पाता है। इस प्रकार प्रत्येक स्तर पर ऊर्जा की हानि होने से प्रत्येक पोषी स्तर पर उपलब्ध ऊर्जा में उत्तरोत्तर ह्रास होता है। चूँकि अगले स्तर के लिए बहुत कम ऊर्जा उपलब्ध हो पाती है, इसलिए आहार श्रृंखला सामान्यतः तीन या चार स्तरों तक मर्यादित होती है। ध्यान रहे, ऊर्जा का प्रवाह एक ही दिशा में होता है। इस तरह ऊर्जा का प्रवाह सूर्य से पादप, पादपों से प्राथमिक उपभोक्ता तथा अगले पोषी स्तरों में हो सकता है, लेकिन विपरीत दिशा में नहीं हो सकता। आहार श्रृंखला के संदर्भ में एक और महत्वपूर्ण बात है। जल प्रदूषण तथा अत्यधिक रसायनों के प्रयोग से विभिन्न रसायन मृदा में चले जाते हैं तथा पौधों द्वारा अवशोषित कर लिए जाते हैं। पौधों से ये रसायन अन्य जंतुओं में पहुंच जाते हैं। कुछ रसायनों जैसे डीडीटी अजैव निम्नीकृत यानी नॉन बायोडिग्रेडेबल है, इसलिए ये प्रत्येक पोषी स्तर पर क्रमशः संगठित होने लगते हैं। इसे ही हम जैव आवर्धन यानी बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन कहते हैं। इसके कारण किसी पोषी स्तर पर रसायनों का सांद्रण उसके निचले पोषी स्तर से अधिक पाया जाता है। इस तरह से अंतिम पोषी स्तर पर यह सबसे अधिक पाया जाता है। क्योंकि मनुष्य किसी भी आहार श्रृंखला में शीर्ष स्थान पर है, इसलिए मनुष्य में इन रसायनों का सांद्रण सबसे अधिक है। यह हमारे लिए चिंता का विषय है। आप अपने अध्यापक से जैव आवर्धन पर अवश्य चर्चा करें तथा यह अवश्य ज्ञात करें कि जैव आवर्धन की समस्या को कैसे रोका जा सकता है तथा इसका हल क्या है। तो आज हमने सीखा परितंत्र के संघटकों के बारे में। को के।